नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Pravin Khetan है और स्वागत है आपका आज के अगले एपिसोड में। तो मेरे को कई सारे स्टूडेंट ने पूछा कि सर मेरे को गाइड करो कि इन्वेस्टमेंट्स एंड finance में सबसे अच्छा कोर्स कौन सा है for long term career perspective, जिससे कि मैं बहुत अच्छा सेटल हो जाऊँ और बहुत अच्छी सैलरी हो और मेरे को हज़ार दो हज़ार करोड़ का फंड मैनेज करना है, मतलब बड़े सपने। तो इसके लिए अगर आपको सही में कोई प्रोग्राम है इंडस्ट्री में तो वो है CFA program. CFA program world में 100 प्लस कंट्रीज में कंडक्ट होता है और बहुत पॉपुलर है। तो इस वीडियो में आज हम चर्चा करने वाले हैं CFA प्रोग्राम के बारे में, सब कुछ, CFA की fees, scholarship, exam pattern, result, salary, jobs in India, comparison between CA plus CFA और CFP plus CFA और MBA plus CFA और FRM plus CFA and many more other comparison we will do and a lot more thing into CFA program. तो अगर आपका CFA program करने का मन है या फिर आप ढूंढ रहे हैं एक ऐसा प्रोग्राम जो सच में आपको बहुत अच्छा एज देगा इन्वेस्टमेंट्स एंड finance industry में, आपके सपने पूरे करेगा, आप काम करना चाहते हैं as a mutual fund manager, as a portfolio manager, as a investment banker, right, तो CFA प्रोग्राम बना है आपके लिए। CFA प्रोग्राम है क्या चीज़ आखिर? CFA प्रोग्राम पूरे वर्ल्ड में कंडक्ट होता है 100 प्लस कंट्रीज में। अभी पूरे वर्ल्ड में लगभग 1,70,000 प्रोफेशनल CFA वर्किंग है अराउंड 163 कंट्रीज में। इन अगर बात करें पिछले साल की तो 2,14,000 स्टूडेंट्स ने CFA exam लिखा था, right? It's a huge number, almost CAT की एग्जाम के बराबर। तो it's a big number and students are world wide. अब अगर हम बात करते हैं कि सबसे ज़्यादा इनरोलमेंट कहाँ से है, तो सबसे ज़्यादा इनरोलमेंट यस चाइना से है, क्योंकि पॉपुलेशन उनकी बहुत ज़्यादा है। फिर इंडिया है और उनकी पॉपुलेशन भी बहुत ज़्यादा है, और थर्ड नंबर पे है हमारा यूनाइटेड स्टेट्स। तो आप बोलोगे सर यूनाइटेड स्टेट्स में ही CFA इंस्टीट्यूट है और वहाँ पे इतनी कम इनरोलमेंट क्यों है? बस थर्ड नंबर पे इनरोलमेंट CFA इंस्टीट्यूट की यूएसए से है। और अगर हम बात करें पर कैपिटा की, यानी कि पर पर्सन या एवरेज की, तो yes, comparative to population density और number of you know people living in a country, उस हिसाब से तो यूएस में बहुत अच्छी इनरोलमेंट है रेशियो वाइज तो ठीक है। अब हम बात करते हैं कि आखिर CFA करता क्या है। तो जो नॉर्मली CFA चार्टर्स हैं, they are holding big positions like CFOs of a company, they are fund managers into a mutual fund company, they are investment bankers. There are around 7% people who are working at a CFO or a chief executive level. There are around 5% working as a consultant, around 12% as a portfolio manager, around 32% people working as a research analyst or a financial analyst. तो अगर आपको सच में अच्छी जॉब करनी है, अच्छी सैलरी चाहिए, तो this is a great program.
अब India में हमारे पास लगभग हम बात करें तो जो इन्वेस्टमेंट प्रैक्टिसेस हैं, तीन परसेंट लोग लगभग डेरिवेटिव्स में हैं, इक्विटी इन्वेस्टमेंट में अराउंड फिफ्टी परसेंट और अराउंड तेरह परसेंट लोग बॉन्ड्स वगैरह की, डिबेंचर्स वगैरह की, फिक्स्ड इनकम इन्वेस्टमेंट में काम कर रहे हैं। और एवरेज एज अगर हम इनकी बात करें तो लगभग तीस से चौंतीस साल के आसपास है। ये एवरेज एज घट रही है क्योंकि काफ़ी यंग लोग अब CFA में इनरोलमेंट ले रहे हैं, अवेयरनेस बढ़ती जा रही है। तो CFA में आखिर हायर कौन करता है? अगर India की बात करें तो yes, Reserve Bank of India में भी CFA काम कर रहा है, HDFC bank में भी काम कर रहा है, क्रिसिल में काम कर रहा है, ई वैल्यू सब में है, कोटक महिंद्रा बैंक है, ऑलमोस्ट सारे बैंक्स हायर कर रहे हैं, सारे म्यूचुअल फंड्स हायर कर रहे हैं। इसी तरह अगर वर्ल्ड की बात करें तो नॉर्दर्न ट्रस्ट है, एनटी, इसका ऑफिस India में भी है, ऐसा नहीं है कि India में ऑफिस नहीं है। जेपी मॉर्गन चेस है, डॉश बैंक है, क्रेडिट सूस है, गोल्डमैन सैक्स है। अगर आपका सपना है गोल्डमैन सैक्स में काम करने का तो CFA program is the right program for you. हाँ, अगर बात करते हैं कि सैलरी की, भाई सैलरी कितनी मिलती है CFA वालों को? देखिए, अगर मैं वर्ल्ड वाइड की बात करूँ, यूएस यूनाइटेड स्टेट्स इटसेल्फ की बात करें तो CFA चार्टर्ड कोई है और वो एक पोर्टफोलियो मैनेजर है तो उसकी जो बेस सैलरी होती है, जो मिनिमम बेस सैलरी होती है, that is at least one lakh twenty six thousand dollars. और अगर हम बात करें including all the compensation that can go up to, salary can go up to one lakh seventy seven thousand dollars, है ना। अच्छी खासी सैलरी लगभग एक करोड़ इकतालीस लाख रुपए होती है इंडियन करेंसी में, INR में, तो है अमेजिंग सैलरी। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि India में क्या सैलरी मिलता है। देखिए, एग्जाम के तीन लेवल होते हैं, CFA level one, level two, level three. तो ऐसा नहीं है कि सारे एग्जाम पास करने पड़ेंगे तभी डिग्री मिलेगी और नौकरी मिलेगी, जैसे CA में होता है कि CA, IPCC, CPT वगैरह किया, फिर फाइनल किया, आर्टिकलशिप करी, फिर चार्टर CFA का डिग्री मिलता है, फिर आप जॉब करते हो। यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ लेवल वन के बाद भी आप जॉब कर सकते हो। लेवल वन के बाद सैलरी लगभग तीन से पाँच लाख मिल जाती है, लेवल टू के बाद चार लाख से आठ लाख मिल जाती है। मैं ऐसे कई लोगों को जानता हूँ जो लेवल टू करने के बाद अपना CFA level three दो तीन साल के बाद करते हैं, क्योंकि वो जॉब चालू कर देते हैं, दस बारह लाख रुपए की जॉब हो जाती है लेवल टू के बाद भी, एक्सपीरियंस के साथ साथ बीस बीस लाख तक की सैलरी हो जाती है, तो उनको लगता ही नहीं है कि लेवल थ्री करें। तो ऐसे मैं ये रिकमेंड नहीं करता आपको, आपको सारे एग्जाम पढ़ लेना चाहिए, कंप्लीट करना चाहिए। और अगर CFA चार्टर्ड की बात करें तो सैलरी लगभग India में भी चालीस लाख है, लगभग बीस लाख से चालीस लाख या चौदह पंद्रह लाख से चालीस लाख, पचास लाख, एक करोड़ तक India में भी चली जाती है, डिपेंडिंग और कि आपकी क्या क्वालिफिकेशन है, क्या एक्सपीरियंस है। But that is what I am giving you from data from taking Naukri dot com and Glassdoor dot com, जो मेरे को एवरेज सैलरी दिख रहा है। ठीक है, कई लोग मेरे को ये भी कंप्लेन करते हैं कि सर सी एफ ए की वैकेंसी नौकरी डॉट कॉम वगैरह पे ज़्यादा नहीं दिखती है। ऐसा नहीं है। देखिए, कोई भी हेडलाइन में सी एफ ए लिख करके नहीं पोस्ट करेगा कंपनी। कंपनी पोस्ट करेगी we are looking for investment bankers, we are looking for financial modelers, we are looking for equity research analyst, and that is the right position you can apply for, और a portfolio manager that you can apply for. वो भी हेडलाइन में कोई सी एफ ए लिख के नहीं पोस्ट करता, ठीक है। तो ये गलत चीज़ है, आप ठीक से आप देखें, and you have plenty of jobs in India, ठीक है। And if you don't believe me, ask anybody who's studying in IIMs, okay, they will tell you how much valuable is the CFA program. क्योंकि MBA from IIMs, IMT Ghaziabad, FMS, okay, Jamnalal Bajaj, इन सब कॉलेज से भी MBA करने के बाद लोग CFA करते हैं। तो क्या है रजिस्ट्रेशन Eligibility? नॉर्मली एक ग्रेजुएट या फिर अगर आप फाइनल ईयर में हैं, स्टूडेंट हैं, तो आप CFA के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, एग्ज़ाम की प्रिपरेशन चालू हो जाएगी, एग्ज़ाम आप दे सकते हैं। अगर आपके पास ग्रेजुएशन नहीं है बट आपके पास चार साल का फुल टाइम वर्क एक्सपीरियंस है, इंक्लूडिंग आर्टिकलशिप और इंटर्नशिप, चार साल का है आपके पास, तो आप एलिजिबल हैं, फुल टाइम होना चाहिए CFA exam के लिए। आपके पास जो वर्क एक्सपीरियंस है अगर फैमिली बिजनेस में है तो भी चलेगा, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि वर्क एक्सपीरियंस आपको investments and finance, stock market वगैरह रिलेटेड ही होना चाहिए, कोई भी वर्क एक्सपीरियंस हो चलेगा। अब अगर बात रही कि अगर आप सिंपल ग्रेजुएट हैं या आप कह रहे हैं कि फाइनल ईयर ऑफ ग्रेजुएशन में हैं, आपने लेवल वन का एग्ज़ाम दे दिया और आप पास हो गए, फिर आप लेवल टू का एग्ज़ाम देंगे, तो लेवल टू के एग्ज़ाम के लिए जब आप रजिस्ट्रेशन करेंगे तो उस टाइम आपके पास ग्रेजुएशन कंप्लीट होना अनिवार्य है। ऐसा नहीं है कि आप बीच में ग्रेजुएशन छोड़ देंगे। अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो ग्रेजुएशन तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है। तो फ्रेशर हैं तो ग्रेजुएशन चाहिए। और इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे पासपोर्ट। रजिस्ट्रेशन के टाइम में आपको पासपोर्ट चाहिए, और क्योंकि ये एडमिट कार्ड वगैरह के साथ आपको एग्ज़ाम के टाइम में ये देखते हैं, कई स्टूडेंट्स के पास पासपोर्ट नहीं होता है तो प्रिपरेशन पहले से चालू कर दें और पासपोर्ट के लिए अप्लाई कर दें। रजिस्ट्रेशन के टाइम में आप अपना पासपोर्ट आईडी डाल दें उसमें। बट मेरे को लगता है ऐसा CFA इंस्टीट्यूट को ये पॉलिसी थोड़ी चेंज करनी चाहिए, क्योंकि इंडिया में पासपोर्ट होना हर आदमी के लिए बहुत कॉमन नहीं है। स्पेशली लोग शौक से बनवाते हैं, कॉमन नहीं है पासपोर्ट होल्ड करना। तो इसके कारण कई बार स्टूडेंट्स का एग्ज़ाम डेफर हो जाता है, छः महीने बर्बाद हो जाते हैं, तो इनको इसके ऊपर वर्कआउट करना चाहिए। पासपोर्ट के अलावा आधार कार्ड या लोकल को आईडी जो है, ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह कुछ भी और भी साथ में अटैच होना चाहिए। This is my personal observation and opinion. See, मैं मेरे को CFA को स्टूडेंट्स को पढ़ाते हुए लगभग बारह साल हो गए। I am teaching since 2010, और इन बारह सालों में मैंने कई बार देखा है स्टूडेंट्स को एग्ज़ाम डेफर करते हुए, क्योंकि पासपोर्ट नहीं है और वो अभी रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते। तो ये थोड़ा गड़बड़ तो है।
ठीक है, अब अगर हम बात करें एग्ज़ाम मंथ्स की तो CFA का जो एग्ज़ाम है आ, वो आपको अब साल में चार बार होने लग गया, that is Feb, May, August and November. पहले जून में होता था और नवंबर में होता था, साल में दो बार होता था लेवल वन, अब चार बार होने लग गया। लेवल टू भी हमारा साल में तीन बार होने लग गया, that is August, November and May. And level three हमारा अगस्त एंड फैब में होने लग गया, साल में दो बार। तो इससे क्या होगा कि पहले जो CFA करने में तीन साल चार साल लग जाते थे, अब दो साल में आपका CFA कंप्लीट हो जाता है। So just like any master program, MBA and all, आपका CFA भी दो साल में हो जाता है। इनफैक्ट आप छः महीने के बाद से जॉब भी चालू करना चालू कर सकते हैं। CFA लेवल वन करके जॉब चालू कर दी और जॉब के साथ साथ जो है लेवल टू की प्रिपरेशन भी करी जा सकती है। अच्छा रहता है, इससे एक्सपीरियंस भी हो जाता है और ये रिकमेंडेड है कि लेवल वन के बाद आप जॉब देखना चालू कर दें, क्योंकि फुल टाइम कॉलेज तो जाना नहीं है, डिस्टेंस एजुकेशन है, आप खुद से प्रिपेयर करते हैं, कोचिंग क्लासेस में प्रिपेयर करते हैं सैटरडे संडेज वगैरह को, तो रिमेनिंग टाइम जॉब करी जा सकती है ना। तो दिस इज़ रियली गुड, आप वर्क एक्सपीरियंस भी साथ साथ में आपको हो जाता है। अब अगर हम बात करें तो एग्ज़ाम इंपॉर्टेंट, कुछ इंपॉर्टेंट एग्ज़ाम डेट्स की, तो यहाँ पे मैं आपके साथ कुछ important exam and date share कर रहा हूँ two thousand twenty three के लिए। अभी जो हमारा लेटेस्ट एग्ज़ाम है वो फैब में होगा टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में। चौदह से फीस फोर्टीन से लेके ट्वेंटी एथ ऑफ फैब तक के बीच की डेट है। आप कोई भी एक दिन चूज़ कर सकते हैं इस बीच का एग्ज़ाम देने के लिए। रजिस्ट्रेशन जो है अर्ली वो क्लोज हो गई नाइन्थ अगस्त को। अभी जो स्टैंडर्ड रजिस्ट्रेशन है वो एट नवंबर तक ओपन है। इसके बाद जो मई का एग्ज़ाम है वो दो नवंबर तक अर्ली रजिस्ट्रेशन है और इकतीस जनवरी तक आपको लास्ट डेट है रजिस्ट्रेशन की। और एग्ज़ाम सोलह से बाईस मई के तक चलेंगे। इसमें से कोई भी एक डेट चूज़ कर सकते हैं एग्ज़ाम के लिए। और एग्ज़ाम की जो फ़ीस है अर्ली रजिस्ट्रेशन की ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी डॉलर्स है और लगभग पंद्रह सौ पचास डॉलर है आपको स्टैंडर्ड रजिस्ट्रेशन के लिए। ठीक है, तो इसमें एग्ज़ाम फ़ीस और प्रोग्राम इनरोलमेंट फ़ीस दोनों ही है। अब अगर हम बात करेंगे कि सब्जेक्ट क्या-क्या है, तो सब्जेक्ट इसमें ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट्स और फाइनेंस रिलेटेड सब्जेक्ट्स होते हैं, लाइक इक्विटी इन्वेस्टमेंट, शेयर्स वगैरह में investment, derivatives, future and options वगैरह की trading, alternative investment like hedge funds वगैरह, commodity, real estate, portfolio management, financial statements के स्टेटमेंट एनालिसिस, कॉर्पोरेट फाइनेंस, इकोनॉमिक्स, ठीक है, थोड़ा बहुत मैथमेटिक्स भी है, लगभग दस से बारह परसेंट वेटेज मैथमेटिक्स का है, क्वांट्स का है। अब कई लोग मेरे से ये पूछते हैं कि आ, मेरी क्वांट्स जो है वो एवरेज है, तो क्या मैं एग्ज़ाम दे सकता हूँ? देखिए, अगर आपको फाइनेंस में करियर बनाना है तो आपकी मैथ्स थोड़ी सी ठीक होनी चाहिए। ठीक होने का ये मतलब नहीं है कि आपकी आईआईटी लेवल की मैथ्स चाहिए, बट अगर आप मान के चलो कि बोर्ड में आपको अबव एट्टी परसेंट आए हैं मैथ्स में, ठीक है, तो अच्छा है आपका स्कोर। अगर सीबीएसई बोर्ड की बात करूँ, बिहार बोर्ड में है या स्टेट बोर्ड में है तो साठ परसेंट भी क्वेश्चन है तो ठीक है, आपको जो है बहुत ज़्यादा हाई फाई नहीं चाहिए। दूसरा हम बात करें तो सौ में से लगभग आठ क्वेश्चन या लगभग बारह क्वेश्चन जो है क्वांट से आते हैं, तो उस हिसाब से अगर आप देखें तो पाँच छः क्वेश्चंस भी आप सॉल्व कर लेते हैं तो दैट इज़ गुड इनफ, ठीक है। तो क्वांट्स का बहुत ज़्यादा <coughs> स्ट्रेस नहीं है, ट्रस्ट मी, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस नहीं है, एक ही सब्जेक्ट है। और इसमें भी जो टॉपिक्स होते हैं वो होते हैं ज़्यादातर स्टैट्स से related, like probability, normal distribution, ठीक है, थोड़ा सा आपको टाइम वैल्यू वगैरह निकालना, तो ये सारा कुछ होता है। तो आप चाहें तो इसके प्रैक्टिस क्वेश्चंस वगैरह देख सकते हैं, आई प्लान का ऐप डाउनलोड कर लें, वहाँ पे सैम्पल क्वेश्चंस हैं और वहाँ आप देख सकते हैं क्वेश्चंस वगैरह लगा करके किस टाइप के क्वेश्चंस होते हैं। अब बात करें पैटर्न्स की एग्ज़ाम के, तो एग्ज़ाम का जो हमारा पैटर्न है एमसीक्यू क्वेश्चंस होते हैं और दो सेशन होता है, मॉर्निंग और आफ्टरनून सेशन होता है, कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होते हैं। 2021 से ये सीबीटी होने लग गया, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। और इससे पहले जो था हमारा वो जैसे दिल्ली में नोएडा एक्सपो सेंटर में इसका एग्जामिनेशन सेंटर पड़ता था, वहाँ लोग जाते थे और फिर पेन पेपर का एग्ज़ाम होता था और तीन तीन घंटे का एग्ज़ाम होता था, तीन घंटे सुबह का, तीन घंटे शाम का, आफ्टरनून का, छः घंटे का एग्ज़ाम होता था। और पूरे नॉर्थ इंडिया से लोग सिर्फ दिल्ली आते थे एग्ज़ाम देने के लिए। अब तो क्या है, एग्जामिनेशन सेंटर आपको पूरे इंडिया में हो गए, आठ दस एग्जामिनेशन सेंटर हो गए, दिल्ली है, पुणे है, बेंगलोर है, बॉम्बे है, कोलकाता है, हैदराबाद है, जयपुर है, इंदौर है, बहुत सारी सिटीज़ हो गई जहाँ पे आप एग्ज़ाम दे सकते हैं एग्जामिनेशन सेंटर पे जा कर के। और जो क्वेश्चन है, टोल्ड you ninety question है, सॉरी नाइन्टी क्वेश्चन है और दो घंटे का एक सेशन, सवा दो घंटे का और सवा दो घंटे का सेकेंड सेशन है। एमसीक्यू क्वेश्चंस होते हैं और नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। लेवल टू में आपको जो क्वेश्चन है अगेन एमसीक्यू है और नेगेटिव मार्किंग नहीं है, और इसमें ग्यारह आइटम सेट्स होते हैं और हर आइटम सेट में लगभग चार क्वेश्चन होते हैं, तो टोटल फोर्टी फोर क्वेश्चंस आपको मिलते हैं एज पर 2023 का अभी जो आ रहा है। और हो सकता है ये चेंज हो जाए, चेंज होता रहता है कभी कभी। आइटम सेट्स पहले छः होते थे पर क्वेश्चन, अब चार होने लग गए पर आइटम सेट क्वेश्चंस। पहले एक आइटम सेट में छः सिक्स क्वेश्चंस होते थे, अभी एक आइटम सेट में चार क्वेश्चंस होते हैं। और पहले क्वेश्चंस हमारे 120 होते थे लेवल वन में, अब 90 क्वेश्चंस होने लग गए। तो अभी ये जो थोड़ा चेंज है ये 2021 के बाद हमारा चेंज आया है। 22 और 23 में ज़्यादा कुछ चेंज नहीं है।
और ये जो चवालीस क्वेश्चन है ये सारे एमसीक्यू होते हैं। अब रही बात आइटम सेट क्या है, आइटम सेट मतलब एक छोटा सा क्वेश्चन होगा, उस क्वेश्चन के ऊपर में चार और क्वेश्चंस होंगे एमसीक्यू बेस्ड, ठीक है। तो वो केस स्लेट होगा और केस स्लेट के ऊपर में चार क्वेश्चंस होंगे जिसका आपको सिलेक्ट करना है। तो अब इस एग्जाम में जो एमसीक्यू आता है लेवल वन लेवल टू वगैरह में, उसमें ज़्यादातर तीन चॉइस ही होती हैं। तो तीन चॉइस से चूज़ करना भी आसान होता है, भाई जितना ज़्यादा चॉइस होगा उतना मुश्किल होगा। तो तीन चॉइसेस होती हैं और नेगेटिव मार्किंग जो है यहाँ पे नहीं होती है। लेवल थ्री एग्जाम जो होता है उसमें ऐसे टाइप क्वेश्चन होते हैं, मतलब बड़ा एक दो पेज का ऐसे होता है और उसके ऊपर सब्जेक्टिव आंसर्स होते हैं, यानी कि पूरा detail descriptive answers with number figures आपको जस्टिफाई करते हुए लिखना होता है। और इसकी कॉपी जो होती है फिर चेक होने के लिए जाती है और इसका result भी थोड़ा लेट आता है। जनरली जो C F A level one level two का एग्जाम का result है वो तीस दिन से लेके साठ दिन के बीच में आ जाता है। लेवल थ्री का result आने में थोड़ा सा टाइम लगता है। अब अगर हम बात करें कंपैरिजन की, आखिर सीए प्रोग्राम या सीपीए, ठीक है, ये दोनों अकाउंटिंग के प्रोग्राम है और सीएफए प्रोग्राम है, इन दोनों में क्या डिफरेंस या सिमिलैरिटीज हैं। देखिए सीए और सीपीए प्रोग्राम, इसमें हम अकाउंटिंग, टैक्सेशन एंड ऑडिटिंग पढ़ते हैं। नो डाउट हम financial statements, financial reporting analysis वगैरह पढ़ते हैं। अब तीन साल ये जो पढ़ते हैं हम सीए में और उसके बाद हम आर्टिकलशिप करते हैं, तो जनरली एक सीए क्या करता है, सीए आपका टैक्स बचाता है, सीए आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स रेडी करवाता है, वो आपका रिटर्न फाइल करता है, ऑडिटिंग करता है अकाउंट्स की, बुक्स की, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स रेडी करने के बाद आईटीआर फाइल करता है, ठीक है, आरओसी रिलेटेड मैटर जो है उसमें हेल्प करता है। Generally ROC related, registrar of company related matter जो है वो सीएस हैंडल करता है, कंपनी सेक्रेटरी। तो ये जनरली एक सीए का काम है कि भाई फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स रेडी करके फाइल कर देना। अब जहां पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स रेडी होके फाइलिंग हो गई, उसके बाद उन स्टेटमेंट्स को स्टडी करके एक सीएफए इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेता है। तो सीएफए क्या करता है, मान लो आप म्यूचुअल फंड में हो या पोर्टफोलियो मैनेजर हो, अब आपके पास 200 करोड़ है जिसको मैनेज करना है, आपको कंपनीज में इन्वेस्ट करना है, तो आपको कंपनी की एनालिसिस करनी होगी, यानी कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स की एनालिसिस करनी होगी, इंडस्ट्री की एनालिसिस करनी होगी, इकोनॉमी की एनालिसिस करनी होगी, कंपनी की वैल्यूएशन करनी होगी। अगर आप कॉर्पोरेट फाइनेंस में हैं कंपनी में, लेट्स से मर्जर्स में हैं, एक्विजिशंस वगैरह में है, investors रिलेशनशिप में है, तो ये सब काम आपको देखने होंगे। तो पहले क्या था कि जब सी एफ एज नहीं थे उतने ज़्यादा मार्केट में, तो ये सारा काम डिफेक्टो या तो MBA finance करता था या सीए करता था। बट अब कंपनीज जो है सी एफ एज को हायर करने लग गई हैं, क्यों? क्योंकि they are more specialised into these matters.
Right. Now similarly, if you compare CFA with MBA, now MBA is designed for business management or they are designed for business administration. That is not designed for financial research or analysis. Because of this, बहुत सारे MBAs जो हैं आफ्टर MBA CFA करते हैं, क्योंकि अगर मान लो एक MBA है, उसको पोर्टफोलियो मैनेजर बनना है तो CFA मस्ट है उसके लिए। और कॉर्पोरेट फाइनेंस में MBA को तुरंत डायरेक्टली एंट्री नहीं मिलेगी as a fresher. So for MBA also CFA program is really good, that will add on value to their career. ठीक है, तो MBA में होता क्या, MBA में फर्स्ट ईयर में आप जनरल MBA करते हैं, सेकेंड ईयर में आप स्पेशलाइजेशन करते हैं, छह महीने आप MBA finance पढ़ते हैं, आपका स्पेशलाइजेशन जैसे बहुत स्पेशलाइजेशन होती है, HR, operation, supply chain, marketing, finance. तो अगर आपने फाइनेंस चूज किया तो छह महीने आप फाइनेंस पढ़ोगे, उसके बाद क्या करोगे, आप इंटर्नशिप के लिए चले जाओगे तीन महीने के लिए, फिर वापस आओगे दो तीन महीने हो सकता है पढ़ो ना पढ़ो, फिर प्लेसमेंट की तैयारी में लग जाओगे। तो छह महीने में आप कितना फाइनेंस सीख लोगे? तो इसलिए MBA को उस हिसाब से प्रिपेयर नहीं किया जाता है। MBA की जनरल eligibility क्या है कि दो तीन साल के जॉब एक्सपीरियंस के बाद या चार साल के जॉब एक्सपीरियंस के बाद अगर आपको मैनेजरियल लेवल हैंडल करना सीखना है, how to become a manager और handle things, okay, you go for a business management program. As a CFA is designed for financial research and analysis. तो ये एक ब्रॉडर डिफरेंस है दोनों में, इसलिए ज़्यादातर MBA CFA भी करते हैं अपने जॉब प्रोस्पेक्ट्स को बढ़ाने के लिए। अब कंपेयर करते हैं CFP से, that is certified financial planner. अब सर्टिफाइड फाइनेंशियल प्लानर क्या है, ये FBSP बोर्ड है, वो कंडक्ट करवाता है। तो CFP छः महीने से साल भर लगता है कंप्लीट करने में, आपको डिपेंड करता है आप कैसे पास होते हैं एग्जाम, पाँच छः एग्जाम होते हैं इसमें। अब ये ज़्यादातर आपको फाइनेंशियल एडवाइजर का काम करते हैं। This jobs are mostly related to sales. तो आप रिटायरमेंट प्लानिंग करते हैं, आप इन्वेस्टमेंट प्लानिंग करते हैं, आप पेंशन वगैरह की प्लानिंग करते हैं, आप इन्वेस्टमेंट प्लानिंग करते हैं किसी भी क्लाइंट की, आप उसका वेल्थ मैनेजमेंट करने की कोशिश करते हैं। तो that is a job of a financial planner. Now financial manager का अगर हम बात करें सैलरी ग्रोथ का, तो very much limited in India, और ज़्यादातर जो है आपको जॉब मिलेगी सेल्स की। और जिस कंपनी में आप काम करोगे जब फाइनेंशियल मैनेजर, एक प्रॉब्लम ये है कि मॉरल कह सकते हैं डिलेमा है कि as a financial planner product किसी और कंपनी का अच्छा है, बट आप सजेस्ट नहीं कर सकते क्योंकि आप काम किसी और कंपनी के लिए कर रहे हैं एज अ फाइनेंशियल एडवाइजर। तो यहाँ पे एक एथिकल प्रॉब्लम आ जाती है, ठीक है। Whereas a CFA, as I told you, they are into financial research. So as a mutual fund manager, you will be designing a mutual fund. You are working with those funds, the 200 crores to manage.
Whereas a CFP you will be selling that mutual fund. तो ये थोड़ा सा डिफरेंस है दोनों में। अब अगर हम बात करें कि F R M versus C F A, now F R M complement CFA और CFA complement FRM. They are not competitive exam और they are alternatives, they complement each other. देखो FRM <coughs> is all about financial risk management. What is financial risk? So they broadly you can put three categories: credit risk, market risk and operational risk. ठीक है, तो क्रेडिट रिस्क में बहुत सारी चीज़ें हो गई, आप रेटिंग वगैरह करते हैं कंपनी की, बॉन्ड्स वगैरह की, इन सब चीज़ों की, मार्केट वगैरह की कंडीशंस की रिस्क वगैरह असेसमेंट करते हैं। मार्केट रिस्क है जिसमें आप पोर्टफोलियो मैनेजमेंट वगैरह में काम करते हैं। ऑपरेशनल रिस्क है जिसमें बेसल इंप्लीमेंटेशन वगैरह हो गए बैंक के। तो ज़्यादातर हायरिंग है भी इसमें बैंक्स में, अगर कहते हैं तो फिफ्टी परसेंट हायरिंग जो है बैंक्स में है एफ आर एम के बाद। और ये सी एफ ए को कॉम्प्लीमेंट करता है because C F As are not great into risk management. तो ये एक निश प्रोग्राम हो जाता है, बहुत ज़्यादा स्पेशलाइज्ड प्रोग्राम हो जाता है। एफ आर एम करने में एक साल लगता है, सी एफ ए करने में दो से तीन साल लगते हैं। तो इसलिए कई लोग पहले एफ आर एम कर लेते हैं, बाद में सी एफ ए करते हैं। But whereas both the programs complement each other and both are no doubt very good program into their domains. ठीक है, अब एक क्वेश्चन ये आता है कि सर सी एफ ए की फीस ज़्यादा लगी पंद्रह सौ डॉलर्स। देखो, आपको सी एफ ए प्रोग्राम कंपेयर करना चाहिए एम बी ए से, क्योंकि एक मास्टर लेवल प्रोग्राम है। एम बी ए की फीस आज की डेट में दस से पंद्रह लाख है, कंपेरेटिवली सी एफ ए की फीस मात्र डेढ़ लाख रुपए है। तो इस हिसाब से तो बहुत सस्ता है सी एफ ए, ठीक है नहीं। दूसरी बात, अगर हमको फिर भी दिक्कत है तो आपके पास ऑप्शन है कि आप थोड़ा अर्ली रजिस्ट्रेशन कर ले, तो आप बारह सौ डॉलर दोगे, अस्सी नब्बे हज़ार रुपये दोगे आप, ठीक है, एक लाख तक दोगे अगर आप अर्ली रजिस्ट्रेशन करते हैं तो। दूसरा आपके पास ऑप्शन है कि आप scholarship के लिए अप्लाई कर सकते हैं सी एफ ए इंस्टीट्यूट की। कई सारी कैटेगरी है, जैसे इकोनॉमिकली वीक कैटेगरी है, फैकल्टी या इंस्ट्रक्टर का कैटेगरी है, विमेन कैटेगरी है, आप किसी भी कैटेगरी में अप्लाई कर ले। हो सकता है कि आपको सौ डॉलर दे करके, डेढ़ सौ डॉलर दे के एग्जाम देने को मिल जाए अगर आपको scholarship मिल जाती है तो। तीसरा ऑप्शन है बैंक लोन्स का। ऑब्वियसली आप बैंक लोन लेकर भी सी एफ ए exam की तैयारी कर सकते हैं। तो अच्छा रिकग्नाइज प्रोग्राम है तो बैंक्स भी लोन दे रही है। अब बात ये निकल के आती है कितना टफ है एग्जाम, क्या मैं पास कर पाऊंगा। देखिए, एक सर्वे था दो हज़ार अठारह में आया था, उसके हिसाब से पहली बात लगभग इक्यानवे परसेंट लोगों ने बोला कि जो क्वेश्चंस थे वो सिलेबस से ही थे, यानी कि उनको जो टॉपिक्स है उनको एल ओ एस कहते हैं यहाँ पे सी एफ ए में, लर्निंग आउटकम सोल्यूशन, और जो टॉपिक्स थे उससे बाहर नहीं था प्रोग्राम, ठीक है। जो क्वेश्चंस थे वो करिकुलम के अंदर थे, लगभग अट्ठासी परसेंट लोग कह रहे हैं, और सारे सब्जेक्ट रिलेटेड मैटर वो कवर कर रहा था, और exam was clearly written, seventy seven percent people are telling that. हाँ, इसमें से ये जरूर कह रहे हैं सत्तावन परसेंट लोग कि भाई जितना एक्सपेक्ट किया था उससे थोड़ा डिफिकल्ट था एग्जाम।
तो मतलब है प्रैक्टिस क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आपको लगाने पड़ेंगे। आप आईप्लान का ऐप डाउनलोड करो, वहाँ पे सैम्पल क्वेश्चंस है, आप देख सकते हैं। अदरवाइज जब आप कोचिंग वगैरह में इनरोलमेंट करते हैं हमारे साथ तो हम आपको पंद्रह सौ क्वेश्चन देते हैं प्रैक्टिस करने के लिए। इसके अलावा मॉक टेस्ट वगैरह भी मिलता है। एंड ट्रस्ट में अगर आप सारे क्वेश्चंस लगा लेते हैं तो आप पास हो जाओगे एग्जाम, ठीक है। और लगभग छः परसेंट ऐसे भी हैं लोग जो कह रहे हैं कि एग्जाम ईजी था हमारे एक्सपेक्टेशन से। हैट्स ऑफ टू देम। अब बात यह रही कि किसी भी एग्जाम की टफनेस लेवल हम निकालते हैं या जो सबसे बेस्ट बेंचमार्क है एग्जाम के टफनेस लेवल का जज करने का, वही कितने लोग पास होते हैं। देखिए अगर हम बात करें कैट का, दो परसेंट लोग को टॉप कॉलेज मिलता है। बैंक पीओ का zero point two five percent, C A ठीक है एक परसेंट, मेडिकल वो भी नहीं है, इंजीनियरिंग वही एक दो परसेंट, तीन परसेंट, चार परसेंट मैक्सिमम। तो as compare to these exams, CFA program gives you same salary, far better recognition, world wide कहीं भी काम कर सकते हैं, हंड्रेड प्लस कंट्री, और passing rate लगभग पैंतालीस परसेंट के आसपास है। तो उन्नीस सौ तिरसठ से लेकर 2022 तक का एवरेज passing rate जो आ रहा है वो आ रहा है फोर्टी फाइव परसेंट। दो हज़ार बाईस मई का बयालीस परसेंट है, फैब का थर्टी नाइन परसेंट है, नवंबर 2021 का सैंतीस परसेंट है। सिर्फ एक दो साल कम गया था जब लॉकडाउन था। अदर देन दैट <coughs> अगर हम पिछले दस सालों का एवरेज भी निकाले 2013 से 2022 का, तो लगभग चौवालीस परसेंट लोग CFA exam पास हो जाता है, है ना, गजब की बात। तो एग्जाम ज़्यादा टफ नहीं है। अब कितना पढ़ाई करना पड़ेगा? देखो अगर आप वर्किंग हैं या कॉलेज जा रहे हैं तो मेरे हिसाब से दो घंटा daily is sufficient. In total you need six months of preparation, मतलब 180 दिन, हर रोज़ दो घंटा निकालते हैं तो लगभग एक सौ तीन सौ साठ घंटे हो गए। बट उतना भी नहीं देना, तीन सौ घंटे is more than sufficient. Hundred hours to complete the syllabus, eighty hours for revision, मतलब दो सौ घंटे में रिवीजन और सिलेबस कंप्लीट करने का, और एक सौ बीस घंटा आपको लगभग देना है प्रैक्टिस क्वेश्चन के लिए। जो हम आपको क्वेश्चंस दे रहे हैं प्रैक्टिस करने के लिए, आप हमारा लो, थर्ड पार्टी लो, किसी भी बुक का लो, बट एक सौ बीस घंटे लगभग प्रैक्टिस क्वेश्चंस के लिए। three hundred hours is more than enough to pass the exam, मतलब दो घंटा रोज का। यार इतना तो निकाल ही सकते हैं यार, आईटी के लिए, एमबीए, कैट के लिए लोग आठ आठ घंटे पढ़ते हैं, बैंक पीओ के लिए, इन सब के लिए। और सैलरी वही है, बैंक पीओ करने के बाद वापस आओगे एफआरएम या सीएफए करने के लिए, तो यही कर लो डायरेक्टली। अब क्या कैसे करें प्रिपेयर, क्या जरूरी है कोचिंग करना या सेल्फ स्टडी काफ़ी है? देखो मेरे हिसाब से सेल्फ स्टडी तो करनी ही है, चाहे आप कोचिंग करो चाहे ना करो, तो सेल्फ स्टडी तो करनी पड़ेगी। अब बात रही कि कोचिंग करें कि ना करें। देखो अगर आप वर्किंग हैं, कॉलेज जा रहे हैं, आप फ्री नहीं बैठे, जॉबलेस नहीं बैठे, तो आपको कोचिंग करनी चाहिए। कोचिंग करने से आपका सिलेबस पूरा टाइमली कंप्लीट हो जाएगा, आपको सिर्फ रिवाइज करना और क्वेश्चंस लगाने। वेयर एज अगर आप कोचिंग नहीं ज्वाइन करते तो सबसे बड़ी बात क्या होती है, लोग थोड़ा खींचते रहते हैं ना, लोगों की आदत है लोग छोड़ने की चीज़ों को प्लान करना, सोचते रहना, छोड़ देना, इसको कई लोग बोलते हैं procrastination kind of thing. So you think but you can't do, तो उसी में रह जाता है। और वही कोचिंग होने से क्या है कि टाइम मैनर में आपका कंप्लीट हो जाता है, कोई डाउट वगैरह भी होता है तो वो भी सॉल्व हो जाता है, स्टूडेंट ग्रुप बन जाते हैं आपके, सपोर्ट मिल जाता है। तो इट्स सजेस्टेड, रिकमेंडेड कि आप कोचिंग ज्वाइन करो, इससे अच्छा रहेगा। Other than that, I think I have taken most important questions from our side. अगर आपको कोई डाउट है तो put your questions into the comment box, throw it on me, shoot on. I'll be happy to help you all your doubts and questions related to CFA program. Take care. Bye-bye. See you soon.